इस क्वेश्चन में हमें बोला गया what is angle between resultant of given vector with x axis. Resultant का x-axis के साथ एंगल बताना है। यहाँ पे तीन वेक्टर दे रखे हैं, टेन रूट थ्री वाई एक्सिस पे है, फोर्टी जो है वो x-axis पे है और एक ट्वेंटी है जो कि वाई एक्सिस के साथ एंगल है उसका थर्टी डिग्री। हमें यह पता है कि ये दोनों जो है x-axis और वाई एक्सिस पे हैं, ट्वेंटी जो है वो x-axis और वाई एक्सिस पे है नहीं, तो हम इसके कंपोनेंट्स ले लेंगे, एक एक्स के लोंग और एक वाई के लोंग। तो इसका एक्स के लोंग जो कंपोनेंट आएगा वो आ जाएगा ट्वेंटी साइन थर्टी डिग्री और वाई के लोंग कंपोनेंट होगा ट्वेंटी कोस थर्टी डिग्री। इसको अगर हम यहाँ पे ड्रॉ करें तो ये ऑलरेडी x-axis पे था फोर्टी, यहाँ पे लिख लो ऊपर ten root three, ten root three और इसका ट्वेंटी साइन थर्टी डिग्री, तो ट्वेंटी इंटू में साइन थर्टी जो होता है वन बाई टू, तो आ जाएगा आपके पास टेन, तो x-axis पे आएगा टेन और वाई एक्सिस पे आ जाएगा ट्वेंटी इंटू में कोस थर्टी होता है रूट थ्री बाई टू, तो टेन रूट थ्री। वाई एक्सिस पे वैल्यू होगी टेन रूट थ्री, तो वाई एक्सिस पे जो नेट वैल्यू होगी ten root three plus ten root three, ये हो जाएगा आपके पास ट्वेंटी रूट थ्री। वाई एक्सिस पे इन दोनों को ऐड कर दोगे क्योंकि सेम डायरेक्शन में अगर दो वेक्टर सेम डायरेक्शन में होते हैं तो हम नेट निकालने के लिए दोनों को ऐड कर देते हैं, तो ये आ जाएगा ट्वेंटी रूट थ्री और x-axis पे आ गया टेन प्लस फोर्टी फिफ्टी। तो यहाँ पे और रिजल्टेंट इधर कहीं आएगा, रिजल्टेंट का x-axis के साथ एंगल बताना था तो ये वाला हमें थीटा बताना है क्या होगा, x-axis रिजल्टेंट का x-axis के साथ थीटा बताना है, तो यहाँ पे जो टेंजेंट थीटा है, टेंजेंट थीटा की वैल्यू आ जाएगी आपके पास ट्वेंटी रूट थ्री डिवाइड बाय में फिफ्टी, यानी कि टू रूट थ्री डिवाइड बाय में फाइव। या यह टेंजेंट थीटा की वैल्यू, टेंजेंट थीटा की वैल्यू आपके पास आई है टू रूट थ्री डिवाइड बाय में फाइव, बट हमें निकालना है थीटा, तो यहाँ पे थीटा की वैल्यू आ जाएगी tan inverse two root three divide by में फाइव, ये होगा उसका आंसर, यानी कि tan inverse two root three divide by में five. D option is correct option.